कोरोना काल के बीच करनाल वासियों के लिए एक अच्छी खबर है आवास एवं शहरी मामले मंत्राले की ओर सी कच्रा मुक्त शहरों के रास्ठी परिमानों में अपना करनाल शहर तीन स्टार हासिल करने पर इस बार भी परदेश का सिर्मोर बना है खास बात यह है कि हर्याना के मात्र दो शहर परिनामों की सुची में आए है जिन में करनाल को तीन स्टार और रोहतक को केवल एक स्टार मिला है यही नहीं चंडिगर जैसे शहर को भी तीन स्टार ही मिले है इस उपलब्दी के लिए नगर निगम आयुक्त निशांत कुमार य है इसे उपलब्दी हांसिल करने में करनाल परदेश भर में अकेला शहर है इसके लिए उन्होंने नागरिकों के सहयोग की तारीफ करती वी कहा है कि परदेश के मुखे मंतरी मनोहर लाल के कुशल मांग दर्शन में करनाल के लोगों ने अब स्वच्चता से अपना नाता प कदम मिला कर आगे बढ़ेगा साथ ही ऐसे परियास किये जाएंगे कि हमारा शहर रास्टे स्थर पर टोप 10 की रैंकिंग में आए जिनोंने स्वच्छता में माने पर्धान मंत्री जी का जो सपना है स्वच्छ भारत का उसको पूरा करने में पूरी तरह से सैयोग किया आज पिछले साल भी हमने स्वच्छ सर्वेक्शन में 3 स्थर हासिल किये थी जिसमें हमने अपने सीटी को गार्बेज फ्री सीटी डिकलेयर किया था आज इस लोकडाउन की स्थिती में मैं बताना चाहूंगी चाहे किसी भी परिस्थिती में हमारी सफाई करमचारियों ने हमारे शहर के वासियों ने हर तरह से जी तोड मेनद करी अपने शहर को स्वच रखने के लिए और आज जब रिजल्ट आया है करनाल का स्वच सर्वेक्षन का तो हमें 3 स्टार फिर से मिले है हम आगे कोशिश करेंगे कि आने वाले समय में अपने शहर को और बेहतर और स्वच बनाने के लिए आगे 5 स्टार 7 स्टार तक जाएंगे हलाकि हमारा अब की बार भी सपना था कि हम इंदोर की तरह 5 स्टार पाना चाहते थे पर अब जब की सारी ववस्ताइं बनाने में कुछ समय लगता है आज हम 3 स्टार तक पहुंचे है तो सभी को बहुत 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 बढ़ाई और बहुत बहुत शूप कामना है देते हुए माने मुख्य मंत्री जी का दिल से आप भारवेक्ट करती हूँ कि उनके दिशा निर्देश में करनाल शहर ववस्ताओं में भी आगे बढ़ रहा है स्वस्ता में भी आगे बढ़ रहा है और मुझे विश्वास है इस वैश्विक मां हमारी से भी हम लोग जरूर हरियाना में जीतेंगे करनाल से जितेंगे और देश में जितेंगे करना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज